हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Cooking with Amrita में। आज मैं शेयर कर रही हूँ desicated coconut से बनी हुई नारियल की चटनी, जो कि खाने में बिल्कुल फ्रेश नारियल की चटनी जैसा टेस्ट देगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक मिक्सी का जार लिया है। जार में मैंने आधा कप या 40 ग्राम desicated coconut या नारियल का बुरादा लिया है। इसमें मैंने दो बड़े चम्मच भुने हुए चने डाले हैं। अब दो हरी मिर्च डालिए। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें, ये चटनी थोड़ी तीखी बनेगी। अब इसमें आधी इंच अदरक का टुकड़ा जिसको चॉप करके डाल दिया है। अब इसमें एक चौथाई कप पानी डालकर एक बार मिक्सी में पीस लेते हैं। मिक्सी में इसे एक मिनट के लिए पीस लिया तो अभी ये काफ़ी ड्राई ड्राई सा दिख रहा है। इसमें दो बड़े चम्मच पानी और डाला है। पानी के साथ इसमें दो बड़े चम्मच दही डाला है। दही हमेशा फ्रेश ही यूज़ करें। फ्रेश दही के साथ बिल्कुल फ्रेश नारियल की चटनी जैसा टेस्ट आएगा। अब इसको एक बार फिर से मिक्सी में एक मिनट के लिए पीस लेते हैं। तो इस बार देखिए ये चटनी पीसकर बिल्कुल तैयार है। अब चटनी को एक बाउल में निकाल लेते हैं। मैं चटनी में नमक डालना भूल गई थी तो मैं इसमें अभी आधी छोटी चम्मच नमक ऐड कर देती हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें और नमक आप पीसते समय ही डाल लें। तो अब चलिए चटनी में तड़का लगा लेते हैं। मैंने एक कलछी को गैस पे गरम किया और इसमें एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। तेल के गर्म होने के बाद इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच सरसों के दाने डाले हैं और सरसों के दाने के तड़कने के बाद इसमें एक लाल मिर्च को तोड़ के डाल दिया है और लाल मिर्च के तड़कने के बाद इसमें चार से पाँच कड़ी पत्ते डाल दिए हैं। तेल काफ़ी गर्म हो गया था तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया और अब तड़के को चटनी में डाल देते हैं। तो अब आपके पास फ्रेश नारियल हो या ना हो, पर फ्रेश नारियल जैसी चटनी का स्वाद आप हमेशा ले सकते हैं।